आज हम आपको ऐसी शक्सित से मिलवाएंगे जो जनजातिय समाज में जन्मी और जीवन के संघर्षों का सामना करती हुई समाज को बदलने और खासकर जन्जातिय समाज को मुख्यधारा से जोडने के लिए संघर्ष करती रही और इसी उद्देश से उन्होंने समाज सेवा शुरू की समाज सेवा से राजनीती में आई और अब वो एक संवधानिक पतपरासीन है आज हम आपको मिलवाएंगे भारत की पहली महिला आदिवासी गवर्नर जारखन की गवर्नर द्रौपदी मूर्मूजी से और जानेंगे उन से उनके संघर्ष के बारे में और क्या सोचती है वो की समाज में किस तरह के बदलाव की ज़ूरत है जिसमें जन जाती है समाज को समाज की मुख धारा के साथ जोड़ा जा और उनकी मुश्किनों को कम किया जाए द्रौपदी जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका हमारे इस कारेक्रम में तेजस्वनी में और हमारी आज की तेजस्वनी आप ही है सबसे पहले अगर हम शुरुवात करें आपका जीवन शुरू हुआ उड़िसा से उड़िसा के मयूरुभान जिजिले से आप गवर्नर है जारखन की ये जो सफर इतना लंबा रहा शुरुवात बच्पन आपका उड़िसा में बीता वहां से किस तरह से जब सफर शुरू हुआ तो सोचा था कि आप यहां तक पहुचेंगी मैं तो कभी भी नहीं सोचा था कि मैं एक गवर्नर बनोंगी लेकिन एतना जरूस मैं सची थी कि मैं थोड़ा क्यूंकि मेरे जो फेमिली बहुत गरीवी है थोड़ा मैं फाइनांस स्याली उनको सपर्ट करूँ इसलिए थोड़ा पढली के इसा बन जाओं कि मुझे थोड़ा नकरीम मिल जाए लेकिन मैं मुझे परेटिक्स में जाना एक और नर्बना यह में कभी सची नहीं थी मेरा पढ़ाई गाउं में हुआ मेरा गाउं ओडिसा के मोईरफंजिला मोईरफंजिला के रिमोट गाउं उपर वड़ा ओहां एक से गाव आये थे तो मेरे बिदा जी ने बोले कि आप वो इसे तो में तो नहीं जा सकता हूं क्यूंकि मुझे थोड़ा ओहां जाना क्यूंकि यह पूर है उनको बात जीत रहें से तोड़ा डिफेरेंस में मैं नहीं जा पाऊंगा आप जाए तुम जाओ और अपना साटिफिके उनको दे दो तो हम मीटिंग चाल रही थे ऐसे मीटिंग के बीच में सर्टिफिके लेकर के मिनिस्टर के पास में गई और साटिफिकेट दे दिया क्यूंकि आईस ओफिसर्टे भू सरे ओफिसर्टे उनका ठीके यह बच्ची गावं से आई ही तो आई है तो थोड़ा उनक तो भूने उसर हमको मदद करना चाहिए, वहां आपको दाखिला करनेल के लिए उनको मदद करना चाहिए, इसलिए में स्टेल कापिटल में मैंने पढ़ना चुरू किया, क्लास साइट से मेट्रिक फेर ग्राजुएशन तो आप यह उस समय किस क्लास में थी जब आपने उन ल थी, और फेर थीवी बहुत दूर में और इहां उस ताइम में हम लोग जितने जिस ताइम के बात कर रहे हैं, इतना सुभिधा नहीं था, आदिवासियों के लिए आश्रूम तो था, लेकिन मेरे पीता जी इतना आवार्ड नहीं थे कि उहां कैसे आडमिस्वन किया जाता ह किसे करने से किसको बोलने से क्या करना चाहिए, उनको मालूम नहीं था, इसलिए मुझे गाउं में ही पढ़ना पड़ा, और इसके बाद फेर मुझे ऑपरचुनिटी मिला, तो फेर बाद में मुझे एक स्टेट कपिटल में पढ़ने के मुका मिला. मुर्बुजी परिवार में और भी बच भाई भेन होंगे, क्या किसी और में भी इस तरह की इच्छा आपको दिखती थी पढ़ाई लिखाई के लिए बाहर जाना, या ये आप में ये अंदर से इच्छा हुई और आपने एक प्रयास किया निकलने का? नहीं मेरे तो दो भाई और में, हम तीन लोग थे, लेकिन मेरे जो पिता जी के मता जी, ये मेरे किसको कहते हैं, नानी, उनका इच्छा था कि तुम पठ लिकलो क्यूंकि थोड़ा लेडिज को भी थोड़ा आगे जाना है, क्यूंकि ओ आदिवासी तो ज़रूर थी, लेकि इंगलीज भी बिच भी में बोल देती ती उस टाइम, उस जयमाने के, तो उन्होंने कहा है कि तुमको पढ़ना है तो आगे जाना है, तो मैंने वह ज़रूर पढ़ूंगी, लेकिन कहां पढ़ूंग नहीं सुना कि एक स्टेट कापिटल में एक गाल्स के लिए एक होस्ट नहीं था उनके लिए गाह में रहे तो घोड़ा प्रेंज के सरकल में पढ़ाय लेका है ज्यादा नहीं कि गाह में ही होना नहीं है कि में ही पढ़ा लेका। आपको लगा कि कुछ करने की ज़ूरत है, कॉलेज लाइफ के दौरान किस तरह से आप में परिवर्तन हुआ कि आप समात सेवा की तरफ बढ़ेंगे? देखे, मैं अपको मैंने पहले बोल चुकी हूँ कि मेरा एक ही मुक्सोद था कि मैं थोड़ा नकरी कर लूँ और फैमिली को फाइननस्याल सपट दूँ लेकिन बाद में थोड़ा में साधी हो गया, साधी के होने के बाल थोड़ा फैमिली प्रब्लेम सोसुराल में हो गया, जो सोसुराल बालों ने कॉम्पिल किया कि तुमको नकरी चोड़ना है, क्योंकि दोनों नकरी काने से बच्चों के उफर खराप रहा पड़ता है, इसलिए मैंने नकरी चोड़ दिया, लेकिन अपलिकेसों नहीं दी, अभी तो में 2000 तो मेरा नकरी में में मेरा लिस्ट था, क्यों एसे ही में कोई अपलिकेसों नहीं दिया, इसे ही में रह गया, तो इसके बाद फेर गाउं में आकर के एक टीचर सिब भी मैंने की, बच्चे जो बढ़ने लगे तो मैंने सुचा कि मेरा पास एतना स्टार फ्लोस टाइम है, तो थोड़ा कुछ टाइम को थोड़ा इ एक टीचर सिब शुरू की, स्री ओरबिंदो इंटीग्राल एजुकेशन सेंटर में मैंने ओनोरारी नोकरी की, जहां कोई में सलारी नहीं लेती थी, ऐसे ही मैंने नोकरी की, नोकरी कारने के साथ-साथ मुझे बहुत सोच्याल अनुस्थान से मुझे बुलावा आया कि वहां मेंबर सिब बनी तो मुझे भी लगा कि यह मुझे कारना है, सोसाइटी के लिए, एजुकेशन, का का काल्चलाल डेवलोप्मेंट, सोसाइल डेवलोमेंट के लिए गाओं गाम में घुमती रही, तो हां कि पलिटिकाल लोग मेरे उफर थोड़ा उनका, क्यूंकि यह जब आप गाओं गाओं जा रही थी, क्या आपको लगा कि उनके बीच की एक महिला, जो पढ़ लिखके एक तरह से नौकरी भी आपने की, उसके बाद आपने छोड़ी और फिर आप समात सिवा में लगी लोगों के बीच में, तो उनको लगता था कि हमारे बीच से एक महिला निकली बाहर उसने नौकरी की और फिर अब वापस आके ह आपको सशक्त महसूस करती थी आपको देख कर पैले तरह से नंसий उस साधानोंसी ड्रेस, में ओ पहले बात नहीं करते था एक उस पहले बात नहीं करते थी, मैं पहले बात करती थी, तो इसलिए उनको थोड़ा बहुत कॉमपेटिबली मुझे मिलते थे बात करते थे तो उन्होंने कहा कि येस आपके जैसे हम लोगों के प्रसाहित करने मैंने लगी कि मोहिलाओं को भी बच्चियों को भी पढ़ाना है इसलिए आज जितने बोईज नहीं जाते स्कूल आज गाल्स बहुत जाते हैं आज 60-70 परसन गाल्स पढ़ते हैं स्कूल में मुझे बहुत अच्या लगता है मुर्मुजी का ग्रामीड परिवेश था पढ़ने की ललक थी चाहा थी जिसकी वजह से वो राजधानी भुबनेश्वर में चली आई और महां से उनके जीवन ने एक नया मूर लिया समाद सेवा की शुरुवात की आईए जानते हैं उनसे किस तरह से समाद सेवा से आगे बढ़ते हुए वो राजधनीती में बढ़ी मुर्मुजी राजधनीती का चुनाओ शादी के बाद मुझे लगता है परिवार भी आगे बढ़ गया था बच्चे हो गए थे उसके बाद आपने करा यह कितना मुश्किल निर्ने था आपकी जिस समय आपने लिया और किस चीज ने आपको इतना प्रेरिद भी किया? मुझे तो बहुत मुश्किल था निर्ने करने के लिए क्योंकि बच्चे छोटे थे और राजनीती को उस दोरान अच्छा नजरिया से नहीं देखा जाता है ज़्या तर महिलाओं के लिए क्योंकि मैं जिसी सो साइट से बिलंग करती हूं और राजनीती को मैं नहीं जाना वह झाला झाई जाना चाहिए. अजय रदाना हो फटो है नियु उही जाना चाहिए. सपते हैं मैं जो पागल में अपना एक मंत्री मुझे जो जिन्हुने मुझे दाख लादिया. पढ़ने के लिए श्कूल में दाख लादिया. उनकी एक दोस्त, रोज मुझे मिलते थे, मैं जो स्कूल चूटी हो जाता था दरभपधी, आप क्या सोचा मैंने जो आपको जिगर किया था, आपको जिगर किया था, आपको पलिटिक्स में आना चाहिए, तोड़ा फिल्ड बढ़ा फिल्ड होगा काम, जो नहीं होना क्याँ कि मुहिलाओं को मुझे जतना तर बता है, जतने मैंने सुनी है कि एसे रात दिनों हां काम करना पड़ता है, रात को भे जाना पड़ता है, कभी रात भी तूट करना पड़ता है, forgivenay वुरु स लोगों के साथ जाना पड़ता है तो इस जो बात आपको आच्छा लागेगा, तो जरूर मैं जाना चाहूंगी, लेकिन मैं ऐसे कम करना चाहूंगी, मैं जो भी कम लेती थी, तो थोड़ा मैं उसको बहुत अच्छी सराते कम करना के लिए मुझे बहुत पसंते, एसे मेंबर्शिप लेना, एओ करना मुझे आ एसे आपने जब शुरू करा तो 1997 में आप नोटिफाइड एरिया आपने लगा, पहला चुनाओ किस तरह से आपको लगा कि चुनाओ लड़ने के लिए जब आप मैदान में क्यूंकि मैं क्लीन, नीट एंड क्लीन थी और मैं टीचर सी भी करती थी इतने गाडियांस में जो सब्जेक्ट पढ़ाती थी ना, सब्जेक्ट में ओन टीउसों नहीं देते थे, बच्चे ऐसे से 70, 80, 90 परसंट रखते हैं, सब मुझे गाडियांस लोग कहते हैं, मुर्मुझी आपका सब्जेक्ट में हम अपने बच्चों को हम कोचिंग नहीं देते, क्योंकि आप तो इ मुझे भाइस च्ईार्मेट भी होँ, नोटिफाइड एरिया कांसिल में बना दिया गया, और मुझे कुछ काम दिया गया, और थराइज किया गया, क्योंकि च्ईार्मेन ऐल इन क्योंकि और सालों से जो काम नहीं हुआ था, मैं ओerel 65 वार्ड है, मैं 15 वार्ड में घुम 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 के लोगों अになर्काम किया, फिर हार लोग में Iman and that to customer person, मुझे पकेश्रे पंचनने लगे, फिर जोब टूथाउजन में, नाइनटी से पांच साल का ये तो आप जानते हैं टॉर्म होता हैं, लेकिन बीज में मुझे जोब जेनराल इलेक्शन आ गया, मुझे दोहाजार में टिकेट दिया गया, उन्होंने का आपको तो लड़ना है, मेने वाला मेरे बैचे चोटे-च थोड़ा मेने वाला थीक है चलिये, बच्चे भी बले, थीक है मा तुम लड़ना जाती हो तो लड़ो, तो फेर दोहाजार मुझे टिकेट दिया गया, जीत भी गया, जीत भी गया, मैं उर्भनजिले के रायरंगपुर से, सीट से आपने चुनाव जीता, जीतने का बाद मुझे तो पता नहीं, फेर मुझे मंत्री का पद्या गया, ट्रांसपोर्ट एंड कमर्स का, ट्रांसपोर्ट कमर्स क्या है, मुझे डिपार्टमेंट के बारे में भी मुझे पता नहीं था, फेर में भूद को सीज की, क्योंकि आप जानते हैं महिलाओं को थोड़ा करते हैं कि यह महिला है यह फिर आदिस पैसी छेत्र से आये हैं क्या कार पाएगा ऐसे ही देते मुझे लेकिन मुझे पता नहीं सबका सपर्ट मिला वहां भी बहुत अच्छा किया डिपार्टमेंट मुर्बुची अपने इस राजनेतिक जीवन के दोरान आपको क्या कभी यह लगा कि कुछ जो शौक आपके हैं जो शौक जैसे समाद सेवा का एक शौक था इसके लावा कौन से वो शौक थे जो पीछे छूट गए और जिन्दगी राजनेतिक जीवन में इतनी व्यस्त हो लेकिन में गाओं गाओं एसे कोई गाओं नहीं में नहीं कहीं एसे कोई हमलेट नहीं में नहीं कहीं क्यूंकि ओ ऐसे नहीं कहीं कि यह तो मोई लाए क्या गुमेगा यह बात मुझे अच्छा नहीं सेल्प्रेस्पेक्ट मुझे बहुत मैं स्कुंसियस हूं आपिस में जाओंगे, बीफर टाइम, पर अनेका टाइम कोई भी हो, लेकिन बीफर टाइम मुझे जाना है, ओंज ना है कोई भी मेरे उफर कोई अमर ली ना देखाए कि ये एसे कार कारा है, लेकिन इसलिए मुझे लगता है कि ये रिस्तेदार लोग थोड़ा छुट के, ल सोशाइस, सोशियाल, गाउं के, मैंने गाउं को सुधाना, इसलिए थोड़ा, लेकिन मेरे फर मिले का सपोट मुझे मिलता रहा, बच्चे भी और मेरे पोती देव बहुत सपोट करते रहें. राजनेतिक जीवन और पारिवारिक जीवन, महिलाओं के लिए थोड़ा सा चुनौती भरा हो जाता है दोनों को एक साथ चलाना, क्योंकि राजनीती भी आपका ज्यादा वक्त मांगती है और परिवार भी, इस दोर में किस तरह के मतलब संकट भी सामने आए, कैसे दोनों के लिए आपने समय निकाला परिवार से? वो पता ही नहीं, बिजनेस नहीं कर पाएंगे, क्यों पढ़ा ही लिए नहीं, इसलिए जो मिन खरिदी उनको घार बनवा दिया, और तुम खेती करो, और अच्छा घार में रहो, और मा को और मेरे एक भाई भावी को बुला लिया, वस उन्होंने मुझे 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 मु अच्छा को लगता है किस तरह की तबदीली पिछले 40-50 साल में जनजातिय समाज के लिए हुई है, क्या परिवर्तन हुआ है, क्या बदलावा है, थोड़ा बदलावा हुआ है, आज जनजाति समान पढ़ने लगे, उनके सोस्याली थोड़ा आगे बढ़ने लगे, गाओं क आज कच्छा रास्ता था, आज पका रास्ता होगा, आज पानी पिने को मिला, फिर आज इलेक्ट्रिफिकेशन हो किया थोड़ा बदलावा आया है, उनका नजरिया अच्छा होना चाहिए, उनका जो ड्रेस थोड़ा थोड़ा अच्छा पहनने लगे, क्योंकि ए बहार अजरिया का प्रभाब उनके उपधरा पढ़ने लगे, उनको बच्छों को अच्छा स्कूल में दखालाद, मने, वो देते हैं, कोसिस करते हैं, इसलिए थोड़ा, महिलाएं जब राजनीती में आती हैं, और जब आप राजनीती में आपने कहा कि दो बार जब आपने मंत् किया और आपको बेस्ट MLA का एवार्ड भी मिले आ, क्या आपको लगता है महिलाएं जब काम करती हैं, तो क्या वहां के काम करने के माहौल में परिवर्तन आता है, बदलता है माहौल, महिलाओं के प्रती लोगों की सोच में बदलाव होता है, इसलिए महिलाओं का ज्यादा सा ज्याधा बाहर निकलना गभिर आना से समाज में काम काम करने की जबुरत है? जोरूर क्यूंकि मैं कहते हैं कि महिला जब एसे काम क शकते हैं। कि आपको बता चुकी हूँ कि राजनीती को अच्छा नजरिया से नहीं देखा जा जो में राजनीती में आई अरे ओकार पाती है वो तो एतने अच्छे हैं एतने पुरूस लोगों के साथ ओं मिलती है फिर भी ओतो अच्छा है उतको नाम करते हैं गाउउगाउन लोग उनक पंचाइत राज को ओडिशा में 50% मोहिला के लिए औरक्षेट कर दिया गया और अभी फिर मोहिलाइं भी अभी कॉम्पूटिशन करने के लिए आगे बढ़ते हैं क्योंकि येस हमको भी कॉम्पूटिशन में हमको भाग लेना है पहले स्पोर्स गाउं गाउं में हो ता था अभी हो रहा है पहले मोहिलाइं स्पोर्स में भाग नहीं लेते हैं अभी मोहिलाइं आगे आते हैं जो मोहिलाइं साधी सुधा है ओ भी कॉम्पूटिशन में भाग लेते हैं रान में भी कोई भी कोई भी कोई भी कोई बुराई नहीं कोई भी बुराई नहीं कोई भी कर पाई इसलिए हो तोड़ा मौजूदा समय में तो आप एक संविधानिक पतपर हैं लेकिन आपको क्या लगता है कि जीवन में अभी आगे और क्या करना चाहती है आप जो अधूरा आपको लगता हो समाज के लिए भी समाज को एक मेसेज देना चाहते हूं जुनून होना च जाहिए क्या मुहिला है यह फुरूश है क्य suggesting कि सोब के अंदर पोटें अड़र्चीं पोटेंशालि यशे को मोकात देना चाहिए आगे आनना चाहिए आगे बढ़ना जाहिए क्यों कि सोब के अंदर किस नाकί बसेष्टा है उसी बीसेष्थान को लोगों कमास को देना त आज भी हम कहते हैं कि अधिवासियों में ओडिशा में संथाल प्रोग्रेसिव है लेकिन एतना भी प्रोग्रेसिव नहीं है कि ओ दूसरों के सट कॉम्पेट कर पाए इसलिए और भी थोड़ा आभी हम फाउंडेशन स्टेज में हैं आगे जाने के लिए मोहिला को और और अपने बच्चों को भी पालने के लिए दोनों का सहवागिता ज़रूरी है इसलिए इसके लिए जुनून होना चाहिए इसके लिए कभी भी अपने आपको इंफिरियोर नहीं मैसुस करना चाहिए यह समाज को तो कोई भी ऐस है तो गटनाई तो ऐसे नहीं है कि लेकिन इसके बिच हमको रहना है काम करना है आगे बढ़ना है क्योंकि आगे बढ़ने से ही हम खुद नहीं आगे बढ़ने के लिए तो कोई भी पिछे से कोई भी आप लोगों को कोई कुछने कर पाएगा क्योंकि हम लोगों को इसलिए इच्छा स्वक्ति को थोड़ा मु कि यह चाहती कि मैं इतने संगर से आई हूं साइद किसी के जीबन में मैं भवान को ततना करती हूं मेरे जैसा कटनाई किसी के जीबन में नया आए लेकिन ऑकसिस करते रहे की ओ आगे बढ़े की जिन देगी काना मुर्मो जी अगर आप जिक्र करना चाहें तो जरूर करें क्योंकि वो भी महिलाओं को प्रेड़ना देगी हम जो बाहर से दिखते हैं लेकिन अंदर कितना संगर्श करके हम खड़े होते हैं यह भी मुझे लगता है महिलाओं को के लिए कूर्जा होगी जो 2009 में अपना इलेक तुम पढ़ा ही करो मुझे गाहूँ जाना है क्यों कि गाहऊं में काम करना है क्योंकि आप तो अभी पढ़ाइ कर रहे कोई नकरिये तो नहीं कर रहे हैं अभी मेरे पास तो में कोई अच्छा mm ng नहीं है जतने अभी पैनिन बलेगा उसुसी सी से आम को गुजरा करना पड वना मेरे बच्चे बुबने शुर में एक दिन में ने सुना कि बच्चा सुबह नहीं है। अच्छे लेगे शरीर छट्टिया, तो क्या हुआ मुझे पता नहीं। तो मैं थटड़ा तूटकी। मैंने सोचारे क्या हुआ। यह जिन्देगी मुझे मैंने सौचा कि कुछ दिन के लिए में थोड़ा थोड़ा शांथ कि उसके बाद तराफ समार शेखुए दिप्रेशन में सौचे कि यह साइट नहीं रहेगे यह मर चाएगे लेकिन मैंने सौचा मुझे जीना है तो कुछ लोग तो है लोग मुझे मेर का आपको जाना है गाओं गाओं जाना सौमाज आपको मने वेट कर रहे है को गाओं जाना है लोगों के लिए काम करने फिर में थोड़ा दो तेर मेने के बाद मेने सोचा तोड़ा मुझे रिलिजियों के आद के दिसा में मुझे जाना है मुझे तपश्या थोड़ा काना ह माइस को स्कूल सेट काना इसले में ब्रोम्ह कुमारी जाइ रह कर दिन रात में रहा इने मेड़्टे सनकते रहे एक माइड को था फ़ल्म कारे लिया फेर का व जाओ को में прोत्म को न क्देने लगी खान कांग Sवच Amare रहने लाइफ में कैसे ये बदलाओ लेना चाहिए जितना नेगेटिविटी है अपने पास काम क्रोद लोग मोह कर है फिर इतने नेसे थोड़ा ओट एडिक्टेड आदिवासियों का अंदर थोड़ा है इसे तो इसको थोड़ा थोड़ा छोड़ना है जिंदेगे में आगे परिवार को अगे लेना तोड़ा है जितना में ठेरी मेरे डुस दोसतों के साथ है कहां तो आक्सीजन पे उनका मिं दिहाँ तो गया जाएफ मेरा ऑन ठापी देपरिशों ने बिप्रीस네 चला गया बदीटेविटीप का होग्या मेरे मा का देहाँ थो मेरे छटा भाई के अद्रहां थो किया तो जीवन को बहुत संघर्षों से उतार चड़ाव से निकलते हुए फिर आप समाज के साथ जूड़ीं और आपने अपने जीवन को पूरी तरीके से समाज के लिए समर्पित कर दिया मुर्मुजी जीवन के इन तमाम संघर्षों से आप उबरती हुई अपने आपको आपने समाज के लिए पूरी तरह समर्पित कर दिया और समात सिवा में लग गए मुर्मु जी समाज के उन तमाम महिलाओं के लिए प्रेणना है जो संघर्ष से ठक जाती है, डर जाती है और थम जाती है मुर्मु जी प्रेणना है उन महिलाओं के लिए जो जीवन में कुछ करना चाहती है और बस एक हिम्मत की कमी है वो हिम्मत दिखाने की ज़ूरत है सलाम है हमें समाज की ऐसी तेजस्वनियों पर बहुत बहुत शुक्रिया मरमोजी दूर दर्शिन से बात करने के लिए शुक्रिया